Hello everyone, welcome back to Ssc mathon. Percentage का प्रीवियस क्वेश्चन सीरीज चल रहा है। ये एसएससी सीपीओ 2016 में पूछे गए थे। In a certain school 10% of the students have less than 75% attendance, ठीक है। तो मतलब सर 90 जनों में 10 जने कितना है सर, 10 जने का ऐसा है जिसका 75% से लेस अटेंडेंस है, are not allowed to sit in the examination, ठीक है। But twelve, 20% of the students who have less than 75% attendance are allowed to sit in the examination. What percent of the students in the school have less than 75% attendance? अब ये थोड़ा सा पेचीदा बन गया। अब देखो सर, हम लोग एक काम करते हैं, total number of the student x पकड़ लेते हैं, ठीक है, जिनका 75% से कम है उनको वाई पकड़ लेता है। अब 10% ऑफ द स्टूडेंट मतलब इनका 10%, टोटल स्टूडेंट का 10% मतलब सर एक्स बटा दस होता है, प्लस 5% ऑफ द वाई मतलब सर एक्स वाई बटा फाइव होता है। तो टोटल कितना हुआ, ये बराबर वाई स्टूडेंट जो कि 5% से कम है, जो कि एग्जाम में नहीं बैठ रहा है, ठीक है। तो देखो आप ध्यान से, यहाँ से क्या हो जाएगा, दस पाँच पचास होता है, अच्छा ये दस ही कर लो ना, तो x plus two y equals to ten y, तो यहाँ से कितना आता है sir, eight y equals to x आ जाएगा। हाँ सर, अच्छा ये टेन उधर क्यों गुना कर दिया पहले ही, तो eight y equals to x आ गया। अब ध्यान से बोलो सर, वाई बटा एक्स क्या हो जाएगा सर, वाई बटा एक्स, तो टोटल 75% वाले, इसको 75% पकड़ा था, ये तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट्स पकड़े थे, तो वाई अपन एक्स ये क्या होता है sir, y upon x into hundred कर लेंगे तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का Percentage निकल जाएगा जो कि 75% से कम है। हाँ सर, तो ये वाई बटा एक्स क्या हुआ सर, एक बटा आठ आता है, तो एक बटा आठ इंटू सौ कितना हो जाता है सर, साढ़े बारह प्रतिशत। Option number 2 is the correct answer. ये क्वेश्चन में लैंग्वेज का थोड़ा सा ट्विस्ट था, ठीक है, समझ लेना इसको, बहुत ही बेहतरीन से सवाल था। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.